Hello good morning friends, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें जेन्युइन मिलेंगी। आज Morning News में मैं आपके लिए कुछ ऐसी बात एनालाइज करने वाला हूं जो शायद आपकी आंखें खोल देंगी। पिछले एक दो दिन में कुछ ऐसे पर्सन हैं जो ब्लेम कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि डीएसएसबी ने जो नॉर्मलाइजेशन किया है, उस नॉर्मलाइजेशन का तरीका मोस्टली कैंडिडेट्स को समझ नहीं आया है और उस नॉर्मलाइजेशन की वजह से आपस में एक कंट्रोवर्सी पैदा हो गई है। जैसा कि आप देखते आ रहे हैं, डीएसएसबी ने एक चाल चली थी, सबसे पहले शिफ्ट में एग्जाम कराना, फिर रिपीटेड क्वेश्चन डालना, फिर नॉर्मलाइजेशन इस लेवल से करना कि 118 नंबर वाला जनरल भी अपने आप को सेफ नहीं पा रहा है, जिसके 118 नंबर थे पहले, वो भी कंपटीशन से बाहर हो चुका है। तो साथियों, ये बहुत दुख की बात है। तो इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। कुछ कैंडिडेट्स बोल रहे थे कि आप अपना बेनिफिट देखने के लिए, लाइक्स व्यू के लिए ऐसा कर रहे हैं। सबसे पहले आपकी नॉलेज के लिए मैं बता देता हूं, अभी तक मुझे यूट्यूब से एक रुपया भी नहीं मिला है और money is not biggest thing, मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले जो ये फाइट है ये आपके हक के लिए है और सबसे बड़ी बात है कि खुदगर्ज कौन है, कौन लालची है, कौन अपना फायदा देख रहा है, मैं अभी आपको बता देता हूं। जब रिजल्ट को निकलवाने के लिए कैंडिडेट्स गए थे, बहुत सारे कैंडिडेट्स थे, उनमें से 20% का सिलेक्शन हुआ है और काफी ऐसे कैंडिडेट्स मैं आपको बता देता हूं, मेरे कुछ साथी हैं, 28 वाली शिफ्ट में दोनों के एग्जाम थे और उस 28 वाली शिफ्ट में दोनों के सेम मार्क्स थे और सेम कैटेगरी थी। एक का सिलेक्शन हो गया है, एक के कम मार्क्स हो गए, एक के ज्यादा हो गए हैं। तो मेरे कम वाले मार्क्स, जिसके कम मार्क्स आए थे उससे बात हुई, मैंने कहा आप क्या कर रहे हैं, कुछ करिए, आप अपना कुछ स्टेप लीजिए, नॉर्मलाइजेशन के खिलाफ आवाज उठाइए, जाइए। तो उसने पता क्या कहा कि नहीं यार, जिनका सिलेक्शन हो गया ठीक है, क्योंकि वो भी मेरे साथी हैं। लेकिन उन साथियों को भी सोचना चाहिए जिनका सिलेक्शन हो गया है कि इनके साथ गलत हुआ तो हमें भी आवाज उठानी चाहिए। आप पहले तो उनको साथ लेके घूमते हैं, बाद में उनके साथ कुछ गलत हुआ है तो आप छुप के बैठे हैं। अब सोचने वाली बात है कि गलत कौन कर रहा है। आप लोग अपने फायदे के चक्कर में उन साथियों को भूल रहे हैं।
118 20 नंबर लेके आने वाला भी अगर सेफ नहीं है तो वो क्या कर सकते हैं? ये किस तरह का नॉर्मलाइजेशन है? और उंगली उठाने वाले बहुत लोग मिलते हैं। और एक बात और बताता हूं आपको, जिनका सिलेक्शन हो गया, जो ऐसे बोल रहे हैं, अब्यूज कर रहे हैं, तो इससे पता चलता है कि आप लोग किस लेवल के टीचर हैं। जो अब्यूज कर रहे हैं उससे पता चलता है कि आप किस लेवल के टीचर हैं, आप क्या पढ़ा सकते हैं। अगर आप में बोलने का ही सेंस नहीं है, आप क्या पढ़ा सकते हैं? किसी की खामोशी को ये मत समझो कि वो पागल है। Silence doesn't mean that someone is weak. Means soft nature doesn't mean that weakness. Nothing is softer than water, but when it flows in full speed, it can break, it can, you know, bring havoc there. तो बहुत दुख होता है देख के कि खुदगर्ज कौन है। और साथियों एक बात और बता देता हूं, जिनके 80 से 110 नंबर हो गए हैं, 90 से 110 नंबर हो गए हैं, उसको बिल्कुल दुख हो रहा होगा वीडियो देख के। लेकिन जिस बच्चे के 110 से 80 हो गए हैं, उसके दिल से क्या बीत रही है उसे पूछ के देखो। मैं आपको इतने कैंडिडेट्स बताऊंगा, उनकी कॉल आ रही है, मैसेज आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम मर जाएंगे बिल्कुल। उनको को-, कौन रोकेगा? आप लोगों को जो ऐसे गलत बोल रहे हैं उनको शर्म आनी चाहिए। तो बात यह कि खुदगर्ज कौन है आप खुद देख सकते हो। हम ये नहीं कह रहे, हम ये कहना चाह रहे क्या कोई अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा सकता? बात यह कि नॉर्मलाइजेशन जो लेवल से हुआ है वो गलत हुआ है। बहुत से ज्ञान बांट रहे हैं कि नहीं बहुत अच्छा हुआ है। अरे अच्छा हुआ है किस लेवल से अच्छा हुआ है? आपका फायदा हो गया, आपके 80 से 100 हो गए, 110 हो गए तो आपको अच्छा लगेगा। क्या 118 नंबर वाला पढ़ने वाला नहीं है? और मेरे पा-, पास प्रूफ है इस इस चीज का। 13 तारीख में 118 नंबर थे एक कैंडिडेट्स के और वो फेल हो गया, और सेम शिफ्ट में मार्क्स भी बढ़े हैं। तो आप देख सकते हैं और शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।